हैं। ये हैं जो संवेदनशील रेड एरिया कहे जाते हैं, उनमें भी लोग कमीज बाहर पहनते हैं, शर्ट हमेशा। सतवंत सिंह, बेअंत सिंह, इंदिरा जी के हत्यारे, ये भी शर्ट बाहर, पैंट के शर्ट बाहर रखते थे। तो जितने ऐसे लोग, कुछ स्पेशल लोगों की ये एक वो है कि ये इस तरह के लोग पढ़ते हैं। और दलाल, जो आप दलाल स्ट्रीट में चले जाइए, जितने दलाल मिलेंगे शेयर मार्केट में उस शर्ट बाहर रखे।
अजय पत्रकार जी, एक तरफ दिल्ली में शराब घोटाले को लेकर लगातार मुख्यमंत्री Arvind kejriwal की मुश्किलें बढ़ रही हैं। कल उन्होंने राउज एवेन्यू की सेशन कोर्ट में याचिका लगाई और दलील में उनके वकील जो रमेश गुप्ता हैं वो ये कह रहे थे कि सबसे ज्यादा ईमानदार और आम आदमी है तो वो मुख्यमंत्री Arvind kejriwal हैं, क्योंकि वो ढीली शर्ट पहनते हैं और शर्ट को भी पैंट के अंदर नहीं करते हैं, उनके पास कई जिम्मेदारियां हैं, इसीलिए वो ईडी के समक्ष पेश नहीं हो पा रहे हैं। क्या लग रहा है, क्योंकि हर बार जो है वो वकील या फिर आम आदमी पार्टी की तरफ से इसी तरीके के तर्क दिए जा रहे हैं, क्यों आखिरकार ईडी की जांच से भाग रहे हैं दिल्ली के कट्टर ईमानदार मुख्यमंत्री?
देखिए, ये देश का बड़ा दुर्भाग्य है कि केजरीवाल जी हमेशा झूठ बोलते थे, वो झूठ बोलते थे और वो सिर्फ सहारा ले रहे हैं। और इतने आर्गूमेंट, इतने मतलब वैसे एक, एक, एक हिसाब से इतना लो स्टैंडर्ड के आर्गूमेंट हो रहे हैं कि पूछे नहीं। कहना नहीं चाहिए। रमेश कुमार जी, रमेश गुप्ता जी एक अच्छे एडवोकेट हैं, मगर अगर वो देते हैं, उनको केजरीवाल ने एडवाइस किया कि इस तरह से बोलिएगा कि हमारे जो क्लाइंट है, हमारा जो मुवक्किल है वो ऐसा ऐसा, और उन्होंने रमेश गुप्ता जी की आज तक रिकॉर्ड में उन्होंने इस तरह की बहस नहीं की। ये बहस लो स्टैंडर्ड की की, वो भी ये केजरीवाल का ही दिमाग चला। उसमें उन्होंने क्या कहा कि देखिए जो हमारा क्लाइंट है केजरीवाल जी, इतने साधारण आम आदमी हैं, कमीज बाहर पहनते हैं, पैंट अंदर है। अरे ये सब चीज़ें, ये बातें कहीं की जाती हैं। पैंट अंदर है, कमीज बाहर पहनते हैं, और उन्होंने कहा कोट पहनते नहीं, जबकि केजरीवाल का नीला कोट फेवरेट कोट है, ये कह चुके हैं। और कोट आज से नहीं, कोट पहनते हैं, दूसरा जूते पहनते हैं, जाने कितने जगह जूते पहनते हैं। मैं आपको बता रहा हूँ, आप पार्टी के कार्यक्रम में गए थे तो इनका एक जूता कहीं चोरी चला गया था, एक आगे बढ़ गया था, उसमें कई कार्यकर्ताओं को डांट पिट गई थी। कई बार इनके जूते जब भी उतारते तो लोग देखे रहते हैं, इनके ग-, जूते के लिए एक गार्ड रहता है। और ये कहना है कि बहुत साधारण आदमी है, शर्ट बाहर रखता, पैंट अंदर रखते हैं बेचारे, और साधारण चप्पल पहनते हैं, चप्पल नहीं पहनते, ये बहुत अच्छे जूते पहन के चलते हैं। दूसरी आपको बताना है, जिस तरह से रमेश गुप्ता जी ने कि बहन की बेटी के लिए कभी भी उन्होंने छुट्टी नहीं मांगी या बहन की बेटी का शादी का बहाना नहीं बनाया, ये बात किसी ने कही नहीं, अपने आप ये कहने लगे। जबकि ऐसा है कि ये कुछ न कुछ बहाने बनाते रहे। असल में ये जान रहे हैं, इनके साथी मनीष सिसोदिया जेल चले गए, इनके कट्टर दोस्त संजय सिंह चले गए, जैन साहब चले गए, नायर चले गए, और जो इन सब में जो इनका किंग पिन है वो केजरीवाल है। तो जब ये लोग अभी नहीं छूटे तो केजरीवाल तो कई वर्षों तक नहीं छूट पाए। तो केजरीवाल बच रहे हैं छः महीने से, ऐसे केजरीवाल लोगों को बेवकूफ़ बना रहे हैं।
और ये बहुत बड़ा घोटाला है। ईडी के उसमें सम्मन पे आठ आठ सम्मन पे ना जाना। जब ये मामला कोर्ट में गया तो कोर्ट में भी आपको बताना है कि लोअर कोर्ट में जब गया तो इन्होंने क्या किया, उसमें तारीख में नहीं गए। उसके बाद जब तारीख पड़ी तो कहा कि हमारा वो चल रहा है विधानसभा, चाहे जानबूझ के इन्होंने विधानसभा बनाई और वो दो तीन रोज़ में विधानसभा का जो सत्र बुलवाया, मंगवा, बुल, सत्र बुलवाया, उसको ये दो तीन रोज़ में ख़त्म हो सकता है, मगर जानबूझ के लिंगलान किए रहे ताकि इनको अरेस्ट ना कर पाए। वहाँ क्या बोले कि सत्र चल रहा है, बजट आप जैसा कहें, तो ये हुआ कि वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के लिए वहाँ पे इनके वकील ने एक्सेप्ट किया और एक्सेप्ट किया कि ये 16 तारीख को आ जाएंगे। अब ये 16 तारीख को नहीं जाना चाहते। 16 तारीख को ना जाने के लिए चूँकि दो इनके ऊपर याचिकाएं हो गई थी, एक 3 मार्च को हुई, इसके पहले एक 26 फरवरी को हुई, दो याचिकाएं। तो इन्होंने क्या किया, दो वो दायर किए, तो एक की तारीख कल पड़ी, कल की तारीख में भी इनसे कह दिया गया स्पष्ट। और आज के एक दूसरे मुकदमे के जो 3 मार्च को दायर किया गया था उसकी आज तारीख पड़ी राउज एवेन्यू कोर्ट में। आप देखिए लोअर कोर्ट का इन्होंने सेशन में चैलेंज किया, सिर्फ किस लिए चैलेंज किया कि हमारे उसको आना ना पड़े और हमारे उसको परेशान ना किया जाए। और आपको बताना दोनों अदालतों में कल भी उन्होंने इनसे स्पष्ट कह दिया, इनको नियम कायदे कानून बता दिए कि आप दो दिन, ईडी ने भी बात कही। अब मैं आपको बता दूं ये ऊपर कमीज का वजह क्या है, मैं आपको क्लियर कर दूं, आप पता लगा लीजिए। जब एक समय मध्य प्रदेश में चीफ मिनिस्टर शंकर दयाल शर्मा जी थे, उस समय टाकीजों में चेकिंग होती थी और ये देखा जाता था जिसके शर्ट बाहर होती थी वो लोग अधिकतर यहाँ रामपुर जगह थी यूपी में, कहीं दंगा होता था तो कुछ झगड़ा हो जाता था तो बाहर देखा जाता, जो लोग शर्ट बाहर रखते थे वो अंदर क्या था, ये बहुत मशहूर थी कि रामपुरी छुरी, तो अंदर कोई कट्टा रखता था या रिवाल्वर रखता था अवैध या चाकू छुरी, तो ऐसे दबा ले। दूसरी बात है, मैं आपको बता रहा हूँ, जितने भी वैसे एरिए हैं जो संवेदनशील रेड एरिए कहे जाते हैं, उनमें भी लोग कमीज बाहर पहनते हैं, पैंट अंदर पहनते हैं। तीसरी आपको बताना है, सुरक्षाकर्मी भी जो होते हैं वो बाहर रखते हैं शर्ट, उसकी वजह होती है जैसे यहाँ रिवाल्वर होती वो छिपा रहता है, जैसे कोई और चीज़ है, कुछ लोग यहाँ पे कोई ना कोई सामान सुरक्षा उनके लिए तो जायज़ है, मगर ये पहनते तो गलत। अब आपको बता दें, नटवर लाल था, नटवर लाल की विशेषता ये थी, नटवर लाल जो पकड़ा गया है, जाना गया, तो नटवर लाल की पहचान ये थी शर्ट बाहर रखता था नटवर लाल। दूसरी बात, हाजी मस्तान का आपने देखिए जितनी फोटो बाहर, दाऊद की जितनी फोटो देखेंगे सब में शर्ट बाहर है, सफारी पहने होगा शर्ट बाहर है और पैंट अंदर है। और आपको बताना है कि जितने भी बड़े तेलगी जो, जो थे वहाँ का कांड आपने सुना होगा, सीरियल ब्लास्ट हुआ वहाँ पे बॉम्बे में, उसका भी जो वो है वो भी आप समझ लीजिए कि शर्ट बाहर लगता था। मोस्टली जितने बड़े लोग हैं, कैसे जो लंगा बिल्ला दिल्ली के दो मशहूर थे, दो बलात्कारी, उनकी खासियत ही शर्ट बाहर लगते थे। शर्ट हमेशा, सतवंत सिंह, बेद सिंह, इंदिरा जी के हत्यारे, ये भी शर्ट बाहर, पैंट के शर्ट बाहर लगते थे। तो जितने ऐसे लोग, कुछ स्पेशल लोगों की ये एक वो है कि ये इस तरह के लोग पढ़ते हैं। और दलाल, जो आप दलाल स्ट्रीट में चले जाइए, जितने दलाल मिलेंगे शेयर मार्केट में उस शर्ट बाहर रखे। किसी ज़माने में तलाशी होती थी, अगर आप शर्ट बाहर हैं तो लोग तुरंत ऐसे, आप कहीं पर भी जाइए आपकी तलाशी, तब अगर आप शर्ट अंदर करें तो तलाशी नहीं होगी, और कहीं आप चले जाइए तो मैं आपको बता रहा हूँ, जब हम लोग पत्रकार लोग जब जाते थे किसी डकैत का इंटरव्यू करने, अगर शर्ट अगर बाहर रहती थी तो वह उनके आदमी कहते आइए आइए बैठिए, इसी बहाने धीरे से तलाशी ले लेते थे।
केजरीवाल का घर अमीर
हाँ हाँ हाँ। अब देखिए कि इनको कहना क्या चाहिए। अगर ये ये बता देते साहब वो एक चीफ मिनिस्टर हैं, कितने बड़े आदमी हैं, सौ करोड़ के बंगले में रहते हैं, उसके रिनोवेशन में एयर कंडीशन बाथरूम है, लेटरिन एयर कंडीशन, कामोट करोड़ों के हैं, पर्दे करोड़ों के, कैसे आएंगे? इस समय गर्मी है, थोड़ी हवा भी चल रही है, उनके पास इतना व्यस्त है, उनको कहीं गोवा जाना है, कहीं गुजरात जाना है, पूरे देश में, तो कोई बात नहीं। इन्होंने बताया शर्ट और पैंट, शर्ट और पैंट बना करके आपको बताना कहना नहीं चाहिए। इतनी हंसी हो रही पूरे दिल्ली में समय चर्चा है। शीश महल का नहीं बताया, करोड़ों रुपए का कामोड नहीं बताया, शर्ट और पैंट, और ये शर्ट जितने बाहर लोग रखते हैं वो सब आप समझ लीजिए। दूसरा मोनिका सेलुन्स के जो मामला हुआ था, वो शर्ट बाहर पहनती थी, जिस अमेरिकन राष्ट्रपति का था, उसका सिर्फ एक सीन ऐसा है जो उस वाले सीन से, उसमें वो शर्ट बाहर पहन के पहने था। तीसरी आपको बताना है, जो लोग वैसे होते हैं वो शर्ट बाहर रखते हैं ताकि कुछ पता ना चले, इसका ना है। इनको डर ईडी का है, इनका डर ईडी है, ईडी का है, ऐसा पैंट नहीं खसक जाएगी शर्ट पहनने से, ये नहीं, मगर ये नहीं बताएंगे कि लाखों रुपए की बेल्ट अंदर पहनते हैं, ये बात नहीं बताएंगे ये। और ईडी का आप समझ लीजिए, ईडी का डर है, ये जाना नहीं चाह रहे हैं ईडी के डर पे, चूँकि चोरी जो है, चोर चोरी से जाए पर हेरा फेरी से ना जाए है। अब ये सब टुटके आप कर लो, ये बाहर कर लो, ये कर लो, अगर आप ये अंदर कर लेंगे तो एक रियल पोजीशन आपकी नज़र आएगी। चूँकि गलत सोच है, करोड़ों का घोटाला, अरबों का घोटाला, मैं आपको इलेक्ट्रॉनिक बॉन्ड में जो पैसा लिया गया है उसमें भी आप समझ लीजिए ये हैं, ये कई पार्टियों से आगे हैं, जनता दल इन सबसे आगे हैं। और दूसरी बात है, जितना लोगों ने लिया है उतना तो इनके घोटाले, सब तरह इन्होंने घोटाले। ये आदमी थाना, पुलिस, ईडी, सीबीआई से बच रहा। बकरे की माँ कब तक खैर बनाएगी? चलिए बकरे की तो बना लेगा, गीदड़ की, गीदड़ कब तक खैर बनाएगा? इसीलिए जब गीदड़ को होता है तो शहर के अंदेशे में गीदड़ शहर के बाहर जाता है। अब लुकआउट नोटिस हो जानी चाहिए ताकि ये भाग ना पाए, क्योंकि जो आदमी कचहरी नहीं जाता जा रहा है इसका मतलब भाग सकता है, वो दिन दूर नहीं है। अब ये चाह रहे हैं कि हम किसी तरह से जो बांग्लादेशी रोहिंग्याओं का नेतृत्व कर लें और भारत में एक, एक विरोध कर लें।